प्रजबर बेचों को दिया है ये बड़ा टास्क नेताओं की होगी अगनी परिक्षा इसके साथ ही दोरों नेताओं को विपक्ष उन पिछड़े नेताओं को भी साथ लाने की भी जिमिदारी दिगे है जिनकी हारी हुई सीटों पर अच्छा प्रभाव माना जाता है और वे विपक्ष में विधायक या सांसद रही है दरसल विपक्षी एक्ता की कवायत को देखते है भाजपावी पिछलोगसबस चुनाव से इस पार की चुनाव में और अच्छे प्रदर्शन की त्यारी कर रही है देश का सबसे बड़ा प्रदेश होने के ना ते असी लोगसबसी हमीतले यूवी का केंद बनाने में बड़ी भूमक्त होती है इसलिए भाजपाउकी की सबढसी सीटों को जीतने के लिए पोकस होकर काम होगा वहीं अम्बेटकर नगर सीट जीतने के लिए भाजपा ने राजबर को टास्क दे रखा है इसके लिए राजबर को विपक्ष के एक बड़े नेता को तोड़ने की जिम्मेदारी दे गई है जो इस समय विधायक है सुत्रों की मारें तो प्रदेश की सभी 80 सीटों को जीतने पर भाजपा का फोकस तो है ही लेकिन मौझूदा समय में उन 14 सीटों पर विशेश फोकस है जो विपक्ष के पास है इनमों पूर वांचन की गाजीपोर, घोसी, लालगन, जौनपूर, अमेरकर नगर और इसरावस्टी सीट को जीतना भाजपा के लिए प्रतिष्ठा का सवाल है इसलिए भाजपा के सीर्ष नेतरत्व में पार्टे के नेताओं के साति राजपर और दारा सिंग को भी विशेश रूपसे इन सीटों को जीतने का टास्क दे रखा है सुत्रों का कहना है कि भाजबर नेताओं से हुई बाचीत की दरण सुभा सपाध्देक्ष से बकाइदा इन सीटों पर उनकी जाती की संख्या और उनके प्रभाव के बारे में भी पूछा गया था बाचीत में ये भी पूछा गया था कि गाजी पूर और लालगन सीट जिताने में वे कितना प्रभावी रहेंगे सुत्रों का कहना है कि राजबर ने भाजबर ने भाजबर के सीर्ष नेतरत्व को दोनों सीटे जीतने का भरूसा भी दिया है साथ ही आसवस्त किया है कि जल्द ही विपक्ष के कुछ बड़े नेताओं को तोड़ कर एंडिये में शामिल कराएंगे माना जा रहा है कि अगले दो-तीन महीने में पूरवांचल के सियासत को बड़े बदलाब देखने के मिल सकते हैं अनुप्रिया और निशाद पर भी है दवाब सुबा सपाप नदल और निशाद पार्टी के नेताओं को अपने कोटे के सीटों के अलावा विपक्षी सीटों पर अपने अपी जातियों का वोट एंडि के पक्ष मोमनी की जिम्मेदारी दी गए है इसके लिए तीनों घंडग दलों को विपक्षी सीटों अपने संगठन को पूरत इस्ताय पर मजबूत करने को भी कहा गया है